आज की इस वीडियो में हम बहुत ही सुंदर सी चार mohri design बनाना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने फोम वाली पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई ढाई इंच है। तो अब हम यहाँ पर एक कपड़े की पट्टी लेंगे, तो इसके ऊपर हम यहाँ पर फोम वाली पट्टी रखेंगे। तो साइड से हमें फोल्ड करके पहले सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा लिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर सलवार को लेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ पर पट्टी को रखेंगे इस तरह से और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे इस तरह से और फोल्ड करके हमें बिल्कुल किनारे पर एक सीधी सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने सिलाई को भी लगा दिया है। तो यहाँ पर मैंने दोनों तरफ से सिलाई को लगा लिया है। तो अब हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। तो पहले हमें लहरिया टाइप की कुछ इस तरह से डिज़ाइन बनानी है, ठीक है। तो इस तरह से सिलाई लगा लेते हैं। तो हमने यहाँ पर एक सिलाई लगा दी है, ठीक है। अब हम यहाँ पर सेम इसी तरीके से दूसरी तरफ भी लहरिया टाइप की कुछ इस तरह से सिलाई लगाएंगे। बहुत ही आसान तरीके से आप इस वीडियो में देखेंगे कि हमने किस तरह से पोंचे में डिज़ाइन बनाई है। तो इस तरह से देखिए मैंने डिज़ाइन को बना लिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर बीच में डिज़ाइन बनाएंगे। जो हमारी लहरिया टाइप की डिज़ाइन है इसी के अंदर हमें डिज़ाइन बनानी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें कुछ इस तरह से पत्ती टाइप की डिज़ाइन बनानी है, ठीक है, इस तरह से। और यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने कुछ इस तरह से दो पत्ती को बना लिया है। अब हम यहाँ पर धागे को कट कर देंगे और यहाँ पर दूसरी डिज़ाइन पर भी हमें कुछ इस तरह से पत्ती बना लेनी है, ठीक है। और फिर सीधी सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर दूसरी लहरिया टाइप की जो डिज़ाइन है उसमें भी पत्ती बना ली है और यहाँ पर भी हमें पत्ती बना लेनी है। देखिए कितने सुंदर सी हमारी पोंचे की डिज़ाइन बनी है और ये डिज़ाइन बहुत ही जल्दी से भी बन जाती है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, दूसरी पोंचे की डिज़ाइन बनाना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको पहले से ही तैयार करके रखा है और इसमें मैंने दोनों तरफ से कुछ इस तरह से लारियाँ भी बना ली है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें डिजाइन बनाएंगे। तो बीच सेंटर पर हमें एक सीधी सिलाई लगा देनी है, ठीक है। यहाँ पर बड़ी सिलाई लगाएंगे, बाद में इस सिलाई को निकाल देंगे। तो हमने सिलाई लगा दी है। अब हम इसमें डिजाइन बनाएंगे। तो पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, दो इंच पर हमें निशान लगाना है, ठीक है। पूरे में हमें दो इंच पर निशान लगा देना है।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस तरह से डिजाइन को बनाएंगे, ठीक है। पहाड़ की तरह हमें यहाँ पर डिजाइन बनानी है कुछ इस तरह से। तो इस तरह से हमें पूरे में डिजाइन को बना लेना है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने एक तरफ से कुछ इस तरह से डिज़ाइन बनाई है। तो इसी तरीके से हमें ऊपर की तरफ भी डिज़ाइन बना लेनी है। देखिए इस तरह से आप चाहे तो यहाँ पर निशान लगाकर भी सिलाई लगा सकती हैं। पहाड़ की तरह हमें यहाँ पर डिज़ाइन बनानी है। तो यहाँ पर मैंने ऊपर की तरफ भी इस तरह से सिलाई लगाई है, ठीक है। और जो हमारी बीच में सिलाई है उसको निकाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को भी निकाल दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, नीचे की तरफ भी डिजाइन बनाएंगे, ठीक है। आधी पत्ती हमें डिजाइन बनानी है कुछ इस तरह से। देखिए आप लोग देख सकते हैं बहुत ही सुंदर सी हमारी डिजाइन बनने वाली है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हम किस तरह से डिजाइन को बना रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने नीचे की साइड कुछ इस तरह से डिजाइन बनाई है। इसी तरीके से हमें यहाँ पर भी डिजाइन बना लेनी है। तो यहाँ पर भी हमने डिजाइन को बना लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, बीच में कुछ इस तरह से लहरिया टाइप की डिजाइन बनाएंगे। देखिए आप लोग देख सकते हैं जो हमारा बीच में गैप है वहाँ पर हमें कुछ इस तरह से लहरिया टाइप की डिजाइन बना लेनी है, ठीक है। देखिए इस तरह से छोटी छोटी लहरिया बना देनी है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारा जो डिजाइन है वो बनकर तैयार हो गया है। देखिए कितना सुंदर सा हमारा पोंचे का डिजाइन बना है।
फिर हम यहाँ पर तीसरी पोंचे की डिजाइन बनाना सिखाएंगे।
तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको पहले से ही तैयार करके रखा है। दोनों तरफ से मैंने एक सीधी सिलाई भी लगा दी है और इसकी चौड़ाई हमने ढाई इंच रखी है, ठीक है। तो चलिए अब हम यहाँ पर डिजाइन बनाएंगे। तो पहाड़ की तरह हमें कुछ इस तरह से सिलाई लगानी है। देखिए आप लोग देख सकते हैं। और आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से mohri design बनाई है और ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर सी हमारी बनने वाली है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने कुछ इस तरह से डिजाइन को बनाया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसी तरीके से एक दूसरी सिलाई लगा लेंगे, ठीक है। एक पॉइंट छोड़ के हम यहाँ पर इस तरह से सिलाई लगा देंगे, ठीक है। पहाड़ की तरह हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से सिलाई लगा दी है, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें डिजाइन बनाएंगे। तो जहाँ पर हमारी जगह खाली हुई है वहाँ पर हमें कुछ इस तरह से सिलाई लगानी है, ठीक है। हार्ट शेप में हमें कुछ इस तरह से सिलाई को लगा देना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने सिलाई को लगा दिया है, ठीक है। और इतनी डिजाइन हमारी बनकर तैयार हो गई है। तो अब हम यहाँ पर भी डिजाइन बना लेते हैं, ठीक है। जहाँ पर हमारी जो जगह खाली है वहाँ पर इस तरह से डिजाइन को बना लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारी mohri design बनकर तैयार हो गई है। कितनी सुंदर सी हमारी mohri design बनी है।
अब हम यहाँ पर चौथी पोंचे की डिजाइन बनाना सिखाएंगे।
तो देखिए इतना हमने इसको पहले से ही तैयार करके रखा है। दोनों तरफ से मैंने कुछ इस तरह की सीधी सिलाई भी लगा दी है और यहाँ पर फोम की चौड़ाई हमने ढाई इंच रखी है, ठीक है। आप चाहे तो तीन इंच भी रख सकती हैं। तो चलिए इसको किस तरह से सिलते हैं। तो पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, ढाई इंच पर निशान लगाएंगे, ठीक है। पूरे में हमें ढाई इंच पर निशान लगा देना है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो हमने यहाँ पर निशान लगा दिया है। इसी के सामने हमें यहाँ पर भी निशान लगा देना है। तो हमने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, पहले एक बीच में इस तरह से एक सीधी सिलाई लगा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। अब हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। तो डिज़ाइन हमें किस तरह से बनानी है, तो जो हमने निशान लगाया है उसी निशान पर हमें कुछ इस तरह से तिरछे में सिलाई लगा देनी है। एक निशान को छोड़ के दूसरे निशान पर हमें सिलाई लगानी है। देखिए आप लोग देख सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको भी सिलाई को लगा देना है।
तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। इसी तरीके से दूसरी तरफ भी हमें सिलाई लगा देनी है, ठीक है, इस तरह से तिरछे में। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी सिलाई को लगा दिया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, जो हमारा बीच में खाली जगह है इसमें भी डिजाइन बनाएंगे। तो हार्ट शेप में हमें कुछ इस तरह से डिजाइन बनानी है, ठीक है। और जो हमारा बीच में बर्फी टाइप की जो खाली जगह है वहाँ पर सीधी सिलाई लगाएंगे और दूसरी तरफ भी हमें हार्ट शेप में इस तरह से सिलाई लगा देनी है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं हम किस तरह से सिलाई को लगाते हैं। जो बर्फी टाइप की हमारी डिजाइन है उसमें सीधी सिलाई लगानी है और यहाँ पर हार्ट शेप में सिलाई लगानी है। आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से mohri design बनाई है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से सिलाई को लगा लिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, ऊपर की तरफ भी हमारी जगह खाली है तो इसमें भी हमें डिजाइन बना लेनी है, ठीक है, हार्ट शेप में। और बीच में जो हमने सीधी सिलाई लगाई है उसमें हमें पत्ती बना लेनी है, ठीक है। आधी पत्ती हम यहाँ पर बनाएंगे और फिर से हार्ट शेप में डिजाइन बना देंगे और जो हमारी सीधी सिलाई लगी है उसमें पत्ती बना देनी है, ठीक है। तो इसी तरीके से हमें पूरे पोंचे में डिजाइन को बना लेना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारी जो डिजाइन है वो बनकर तैयार हो गई है। देखिए कितनी सुंदर सी हमारी डिजाइन बनी है। तो इसी तरीके से आप भी डिजाइन बना सकती हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.